हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह उता निजारों कि कैसे आप अपने वीवो Z1X Android वाइल फोन में आप जो है नोटिफिकीशन मेथट सेटिंग को आपने चेंज कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह नोटिफिकीशन मेथट सेटिंग जो है कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में आपको डीटेल में जानकारी देने वाला हुनता है चलिए आप यह वीडियो का हमें स्टार्ट कर लेते हैं अब इसके आगले page में आपको यह option मिलेगा notification method इससे select करना है अब यह notification method का एक छोटादा page open होगा इसमें आपको जो है न यह निचे की side 3 option दे रहे है 3 में से लेकिन आपको ऊपर के 2 option का आपको use करना है change करगे देखे आइकन का और number का यह icon और number यह दोनों option काम कैसे करते हैं यह मैं आपको बताता हूँ फिर इसके बाद आप अपने सबसे से change करके use कर सकते हैं देखे आइकन पर अगर select रहता है तो इससे क्या होता है अगर आपके phone में कभी भी notification आता है तो जिस app का notification आता है वो टीक है जिस app का वो notification होता है उस app का आपको icon दिखाई देता है कहाँ पर यह status बार में यह आप देख सकते हैं मेरे status बार में यहाँ पर सबसे उपर यह setting का एक यहाँ पर मुझे notification आया हुआ है तो इससे क्या होगा कि आपके mobile phone में जितने भी notification आएंगे ना सारे के सारे notification की total counting आपको आपके status बार में दिखाई देगी जैसे यहाँ पर देखे तीन लिखा हुआ दिखाई दे रहा है ठीक है और यहाँ पर मेरे phone में यहाँ पर तीन notification आ रहा है एक दो तीन तो इस तरीके से आप यह notification method setting को आप change करके से use कर सकते है अपने mobile phone में ठीक है अब मैं आपको इस setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूँ आपके mobile phone में इसके लिए आपको mobile phone का setting page फिर से open करना है starting से ठीक है इससे क्या होता है आपका phone आपको directly setting में लेकर आ जाता है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंडने का